कर आदे नाम है निमेश भीग बॉस हो ग्यारा लेकर लेकर तो हम बाते हर दिन कर रहे हैं splaying और जो बिग बॉस के खर से निकल रहे हैं अंठे इंटिविाव भी और आप सुन रहे हैं हम बाते कर रहा है चिंतन गंगार की अब आप समझ नीपा रहे हो कि चंतन गंगार कौन है बतारू चिंतन folklore है बिक बोस 11 गर में नज़र आने वाले जलात की में बाते कर रहा हुँ जियां आप वीकेंड के वार में जलाद को देख पाते हैं जब लगजरी टास्क होती है तो वहां पे कभी तो भी जलाद आयाते हैं और इस जलाद को हसाब पाना मुश्किल ही नहीं, नामुनकीन है तु तो मैंने सूचाि कि चल्लास के साथ थोड़ी सी बाते हो जाहे, फोड़ी सी खोजाए इस वक्त मैं सानन, अदर देन, very talented CHINTON उनके साथ भारी बाते होने वाली है मैं उनको फोन लगने वाला हूं किल नटिए निमेश कोलकाता है यह यह कोली जोड़ी है सजी आपका बहुत बहुत स्वागे तैंगा नाइटी नटिए आवाज इस फक्रेंश दोड़ा है कुछ कहना चाहेंगे वेख दूढ़ा लेकुम, सेखेकार केमशो भाड़ो कॉलकता लव्यू कॉलकता, I always love कॉलकता, it's a very beautiful place and Taurogangali, one of my favorite fan, I'm a fan of Taurogangali and he's Jilong from कॉलकता and it's a very beautiful city and I love all people of कॉलकता तर आप बोलते रहो, हम सिप सुन्दा क्यासे आपको यह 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 जो आपने में बोलते होए वे सुना है पार सहल से शो में मैं मुटेड हूँ और काफी कम लोगों है दुस्से में में सुना है अभी तक बढ़ किया कॉलकता है इस बिग हार्ट ऑफ अब एंडिया चीछा इंडिया था बहुत अच्छा हार्ट है कॉलकता एंडिया चाहेंगे चिंटर आप जल्दी अली कोलकाता शेहर में आए हमारे चैनल लेफ्रेंट से फ्म पे और बाते गए वैसे मुझे पताईए यह जलात की कानी शुरूबात कैसे हुई इंडिया शुरूई इस चुरूई इस बिग वार्ट सेवें में एक एक पॉंसेट था था थ प्रेंड ही तुक में देए और बाते शोवे टोपीश ऑफ प्र भाट थे वार्ट सेवे बारे शुरूई और वहां से वह कानी शुरूई और जब नहीं ले पहली बार रही है और मुझे बोला जिए आपको हंना निया चाहाए तर्मान भाई किना भी आता है कुछ भी करें आपको मुझसे सही देखा है, तो बस वो दिन, वो पल, जो चला, आखे जो तिखी वो आज से गहते ही दिखते आ रही है, वैसे दिखते आ रही है, लेकि एक टास्क में इसके पहले वाले जो लगज़री टास्क में अमने जलात को पहली बार हस्ते हुए देखा था, उसको र आखे से मैं हस पड़ाओ, आकाश पुनीस और अरस्ती में मिलके गज़री हता दिया, वो बहुत ही दिखिकल्टी होती है, तर भी मैंने काफी हतना पर गज़री गज़र पर वैक्षिन में जो इसके रियक्से उसको दीखना तो यार मतलब रावन भी होता ना, अगर बगव ऑपड़ी होता है, बड़े बड़े अक्ट के रियक्से ने क्टी सुम्हान है, अगर देखा कि आप हसे अगर बिग बॉसर की तीम की थैपि तो उसे एडिट कर सकती थी, आपको प्रिष से दिखा सकती है, कि आप नहीं हसे हैं, लेकिन उन्होंने उस चीज को दिखा दिया इसका मदलग एक परेसे रियल शो है यह रियल शो है, यह 100% रियल शो है और गही बात एड़िट की तो आज तक इसा कभी हुआ नहीं है कि मैं असा हूँ इसमें पर यह हसी होती होती है एक आफी नेच्रालिटी इसमें आफी नेच्रालिटी वह बहुत अलग और प्राइब होती है तो वो कही ना कही अथा जिखना भी थे पुब्लिक को कि उन्हें इसा नहीं लगना चीए जल्दा रियल शो है बहुत जन्म होती है आफ और रियल में बहुत अलगी इंसान तो पही नहीं था जोटा सा चीए वार आणा भी जरूरी था जन्म होता है जब गर के अंदर जाके रहना और वो जगड़े वगड़े यह सब रियल होता है लोगों को यह लगता है कि यह करवाया जाता है तो यह बहुत बलत है यह बताई है कि आप पांसाल से जुड़े हुए बिग बॉस के साथ तो जब शूट नहीं होती है तो आप लोग कैसे एंजॉय करते हो कुछ अंदर की बाते बताई है कि हम तो बिग बॉस के गढ़ में जानी पाए हैं शूटिंग सेट पे अभी तक जानी पाए हैं तो यह जब वीकेंड का वार होता है तो हमने शूट करते वाँपे और फिर तो इनके डेली शूट चलते रहते हैं पर इनको बिल्कुल भी कोई पैसिंग को नहीं नहीं निलती यह गर के अंदर वैसे ही रहते हैं अंडेड और फाइड ना यह भार का दर्वागा देख पते हैं न जब शूटिंग नहीं चल रही है तब यह यहां मतलब शूट तो पूरा एक दिन चलती है शूट जिसमें दोनों एपिशोड शूट होते है एक दिन पहले हो जाता ही है बट इंट्राइक्शन तो यह ओबिसली होती है पर बहुत अच्छा लगता है तुमान करके इना प्र जलमान सर्फ ने अभी तरक आपको ऐसी कंपलिमेंट दी हो यह अगया है चाहा हो जो आपको याद हो यह तो बहुत बार उनोंने काया और कोंपलिमेंट के जाला है यह पाथवे सीजन में जो देख रहा हूँ है इस अप पनी की वज़े से उन्होंने मिजे वाफरस वाफर जिन्दन आप बहुत अच्छे एक्टर हैं, आप नजर आ रहे हैं, आने वाले कुछ प्रीचर प्लैंस के बारें बताएंगे, बिग बॉर्स तो चली रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, लोग आप उप्यार कर रहे हैं, और साथ चाथ आप क्या करना चाहिएंगे, बस अ मेरा क्यारक्टर जो है अंडेरी में विलें लीडिट लेड इन डाइच मोगी, तो यह मेरा क्याद अर बाकी भी मैंने चाहर पाजश जित्तरे साइन किये बड़ बड़ विलेगों विलीग होते जाएंगी वाँद आप इंच पाइव में किसको देख रहे हैं, अले मैं आपक पाइर को सच्टे है जो इसाप चलता है जिए बाद जिन्दन तक तक फ्रेंड सेफम को समय देने के लिए आएंगे अप जल्डी अली कोलकाटा शहर में आये और भी जेड सारी बाते होगी तुरिया बैट के हम दूम मचाएंगे जेड सारी बाते करेंगे थैंक तक तक करते हैं यह कौकता बालों को मिझे एक गाना च्छाएंगा चाहूंगा यह वाइंका बव्यक्ता बहुती spots लुजया Łना जो दूर्ण चाहूंगा जए भाइसका बहुती अचमद करेंट चछरा मेरणीर नो-चाहरा रूम सवर्यान मेर्फ कर दिए जवानी कही जैसी तुने वैसी रेवा जग गुमे आथार जैता ना कोई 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 या बाद आथा जैता ना कोई जग गुमे आथा जैता ना कोई जग गुमे आथार जैता ना कोई लव यू ब्रदर मज़ा आगिया थैंक यू सू मुझ विलिए देमाय सार नन अदर दैन वेरी टैलेंटेटर एक्टर चिंतन गंगार जिनके साथ हमारी बाते हो इती 91.9 फ्रेंट्स फ्म पे चलाक के रूप में नसर आ रहे हैं बिक बॉस के खर में क्या बाद मज़ा आगिय 91.9